बहुत बार हमने अपने आसपास या घरों में लोगों से सुना है लात को मीठा लेके, मीठा खाके बाहर मत जाना नहीं तो भूत पीछे पड़ जाएंगे लेकिन क्या कभी आपने सोचा है लात को जो ओनलाइन खाना आप तक पहुँचाते हैं उनका क्या? ओनलाइन फूट डिलिवरी के जमाने में कितना आसान हो गया है घर बैठे बैठे खाना ओर्डर कर देना टाइम भी कितना बचता है कहीं जाना भी नहीं पड़ता घर बैठे अपनी पसंद का खाना वो भी गर्मा गर्म पर क्या कभी सोचा है इन डिलिवरी वालों के बारे में जब ये रात को कहीं ओर्डर डिलिवर करने जाएं और इने कहीं बूत, प्रेत या राक्षस देख जाएं नवरात्री के दिनों में घर पर जादतर सबने वरत रखे थे जिसकी वज़े से खाना भी सभी के लिए वरत वाला बनता था मेरे लिए वरत का खाना भी नहीं बचा था उस दिन मैंने कहा कि अपने लिए भार से कुछ मंगा लेता हूँ रात के ग्यारा बज रहे हैं मैंने कहा आप लोग अब कहा किचन में कुछ बनाने बैठोगे उस दिन मैगी भी खतम थे, नहीं तो वो ही बना ले था खेर, मैंने ओनलाइन खाना देखना शुरू किया कि इस वक्त क्या मिल सकता है, कितनी जल्दी मिल सकता है चार-पांच लोकिशन जो थी घर के आसपास दिखा रहा था महां से मंगाने में जल्दी भी आ रहा था खाना मैंने एक मिनी थाली add to cart की, ओनलाइन पेमेंट की और order confirmed, करते करते सवा ग्यारा के आसपास टाइम हो गया था पांच मिंट बाद फोन आता है, हेलो सर आपका address कहां पड़ेगा मैंने अच्छे से घर का address बताया, और फोन में कोई movie देखने लगा दिखा रहा था order के आदे घंटे में पहुँच जाएगा मैं अपने फोन में कोई horror movie देख रहा था और भूक भी बड़ी लगी थी, कि बस जल्दी से खाना आ जाए मैं बार-बार order को track कर रहा था, कि कप तक आएगा तकरीबन 10-15 मिन्ट बाद, order बनके तयार हुआ और जो delivery करने आ रहा था, उसका नाम था दीपक ये बदला हुआ नाम है, order आना था हौसकास फिलेट से वहां रात में कई बार और रेस्टोरेंट हैं, जो देर रात तक खुले रहते हैं, नो जवानों के बीच काफी famous जगा है ये मैंने दीपक को call किया, के भाई कब तक आएगा उसने कहा, सर बस 15 मिन्ट में लेके आ रहा हूँ, आप निश्चेंत रहिए उसके फोन काटते ही, मैं दुबारा मूवी देखने में लग गया मैं मूवी देखने में कुछ इस कदर खुया के टाइम का पता ही नहीं चला दीपक ने कहा था के 15 मिन्ट में आ जाएगा लेकिन उसे आदा घंटा हो चुका था और मैंने और्डर ट्रेक किया तो वो अभी भी 7 मिन्ट दिखा रहा था 12 बच चुके थे, मैं बाहर बालकोनी में कड़ा था और सब कुछ शान्त हो चुका था थब तक ना कोई नजर आ रहा था, ना कोई अवाज आ रही थी मैंने दीपक को फोन किया दो-चार बार कोशिश करने के बाद उसका नमबर लगा बैल पूरी बजी, पर फोन नहीं उठाया दुबारा से कॉल किया पर फिर वही, कोई जवाब नहीं दो मिनट बाद दीपक का कॉल आता है मैंने कहा भाई कहा हो इतना तो टाइम नहीं लगना चाहिए था उसने कहा सर बस पहुँच गया हूँ बीच रास्ते में बाइक में कुछ दिक्कत हो गए थी और अभी आपके घर से थोड़ी दूरी पर खड़ा हूँ मुझे एड्रस में थोड़ी दिक्कत हो रही है मैंने कहा भाई आप कहां पर खड़े हुए हो पहले ये बताओ उसने बताय कि एक पानी की टंकी है यहां बड़ी सी पानी की टंकी है और एक बड़ा सा पीपल का पेड़ भी है उसी के नीचे खड़ा हूँ मैंने कहा हाँ सही जगा हो मैंने उसे बताय कि यहां से कैसे कैसे आ सकते हो उसने कहा ठीक है आप फोन मत काटना मैंने कहा ठीक है मुझे कुछ खटर पिटर की आवाज आ रही थी पता नहीं क्या कर रहा था वो मेरे पीछे से भाई आया क्या हुआ यहां क्यों खड़ा है मैंने कहा तो भाई ऐसे कौन डराता है उसे बताया वो मैंने खाना ओर्डर किया है तो डिलिवरी वाले बंदे का फोन आया था उसने कॉल किया था उसी के साथ लाइन पर हूँ मुझे इंतिजार करते करते पांच मिन्ट हो चुके थे जबकि मेरा घर वहां से दो मिन्ट की दूरी पर भी नहीं था कुत्तों के भूकने की अवाज आ रही थी मैं यहां से हैलो हैलो बोले जा रहा था पर उसकी तरफ से कोई रिस्पॉंस नहीं आ रहा था कुत्तों की अवाज लकतार आ रही थी खाना ओर्डर किये मुझे एक घंटा होने को आया था अब तो मेरी भूक भी मर चुकी थी मुझे ना जाने क्यों उस वक्त थोड़ा अजीब लग रहा था पता नहीं क्यों मन बैठा जा रहा था इतने में भाई फिर से आया क्या हुआ तेरा ओर्डर का है मैंने कहा पता नहीं अभी तो वो पानी की टंकी के पास खड़ा था भाई कहता चल नीचे चलते हैं गाड़ी भी पार्किंग से निकाल के घर के सामने लगा देता हूं मैंने कहा ठीक है चल हम दोनों नीचे गए गाड़ी को MCD की पार्किंग से निकाल के घर के सामने लगाने वाले थे तो भाई ने कहा कि चल एक बार तिरा वो डिलिवरी वाला बंदा का है उसे देख कर आते हैं भाई ने गाड़ी कोलोनी से बाहर की तरफ मोड ली बाहर आते ही गाड़ी पाने की टंकी की तरफ मोड़ी और वहाँ डिलिवरी वाले बंदे की बाई खडी दिखाई दी मैंने अभी तक फोन नहीं काटा था मैं हेलो हेलो बोले जा रहा था पर सामने से कोई रिपलाई नहीं मैंने फिर फोन काटके उसे दुबारा कॉल किया बैल जा रही थी भाई ने गाड़ी साइड में लगाई और हम गाड़ी से निकले मोबाईल की रिंग सुनाई दे रही थी के कहीं आसपास से यवाज आ रही है पर दीपक कहीं नजर नहीं आ रहा था महां स्ट्रीट लाइट कुछ दूरी पर थी पेड़ की वज़े से लाइट बहुत कम आ रही थी भाई ने मोबाईल की फ्लेश लाइट आउन की बाईक में देखा तो अभी चाबी लगी हुई थी और उसका खाने का बैग भी खुला हुआ था भाई जल्दी से गाड़ी की तरफ गया और वहां से एक छोटा सा डंडा निकाल के लाया वो गाड़ी में एक छोटा सा डंडा रखता है रात के सफर में कभी कभी बहुत जरूरत पड़ सकती है इसकी हम धीरे धीरे महां देखते हुए जा रहे थे कुत्तों के भौकने के वाजा रही थे थोड़ा आगे जाके वहां एक छोटी सी पारकिंग थी जहां पर कुछ खाना पड़ा हुआ था और वहीं वहीं उन कारों के बीच में दीपक गिरा पड़ा था उसका फोन भी वहीं बज़ रहा था वो छटपटा आ रहा था वो देखते ही हमारी हालत खराब हो गई भाई कह रहा था यसे क्या हुआ वो अपने हाथ के इशारे से उपर पेड की तरफ इशारा कर रहा था वहां उपर पेड की तरफ पानी की टंकी पर एक परचाई नजर आ रही थी जो कुछ खा रही थी चबाने की अवाज आ रही थी हमने जल्दी से दीपक को उठाया और उसे कंधी के सहारे से उसकी बाइक तक लेके आये वो अभी भी काप रहा था इतने में महां कलोनी के सिक्योर्टी गाड आ गए और उन्हें हमारे हाथ में दंडा देख यू लगा के हमने दीपक की ऐसी हालत की है दीपक ने सिक्योर्टी गाड को बताये के इन्होंने कुछ नहीं किया मैं यहाँ पर भाई साब का खाना लेके खड़ा था और घर का एड्रस कंफर्म कर रहा था तब ही उपर पेड़ पर से कोई आदमी आया और मेरे खाने के बैग में से खाना निकाल के वापस उपर चड़ने लगा मैंने उसे पकड़ा और रोकना चाहा तो वो बिगड गया उसने मुझे नीचे पटक के मेरे पैरों को खीचता हुआ महां गाड़ियों के पीछे ले गया मैं महां चटपटा आ रहा था वो मेरी चाती पर आके बैठ गया तब मैंने उसका वो बयानक चहरा देखा उसके मुझे लार टपक रही थी मेरे सिर के पास उसने खाना खूला और मुझे चाटते हुए उसमें से मीठा खाने लगा और खाता खाता वापस उपर पानी की टंकी की तरफ चला गया मैं सब देख रहा था मेरी आवाज तक नहीं निकल पा रहे थे ना मैं हिल पा रहा था वो जब वापस से पानी की टंकी पर चढ़ रहा था तो मुझे पर थूकने लगा और हस्ते हस्ते चला गया इतने में आप लोग आ गए तब मैंने आपको हाथ के इशारे से उसके बारे में बताया सिक्योर्टी गार्ड उसे अपने बूत तक लेके गए जहां वो रहते थे उसको पानी पिलाया और उसके घर फोन किया उसकी बाइक को यही सिक्योर्टी बूत के पास लगा के हम उसे पास ही के एक अस्पताल लेके गए जहां डॉक्टर ने उसे देखा और कुछ दवाईयां दे मैंने उससे पूछा के कहा रहते हो भाई तो उसने कहा कि यही मालवे नगर में हमने कहा छोड़के आ जाएं बाइक तुम्हारी वहां सेफ है कल दोपहर में आके ले जाना अभी तुम्हें रेस्ट की जरूरत है रात के साड़े बारा या पोने एक बजे हम उसे वहां छोड़ने गए मैंने पोचा भाई आप लोग रात में डिलिवरी करते हो तो ऐसे कभी पहले कुछ हुआ है या किसी और के साथ आपने सुना हो कुछ ऐसा तो उसने बताया कि कुछ जगा होती है जहां हम रात को नहीं जाते मैं भूल गया था कि मेरे बैग में खाने के समान के साथ मीठा भी है तो कहीं पेड के नीचे नहीं रुकना चाहिए था मैंने सुना था कि रात में कहीं मीठा खाके या मीठा लेके नहीं जाना चाहिए पर पता नहीं कैसे उस वक्त मैं भूल गया था कि मेरे बैग में मीठा है उस वक्त मुझे लगा कि शायद आज मैं बच नहीं पाऊंगा जब वो मुझे चाट रहा था जब वो मेरी चाती पर बैठा था उसकी वो हसी उसका वो चेहरा और मेरी चाती पर यूँ बैठ जाना उसका बहुत भयानक था वो उसका गुराना अभी भी मेरे कानों में गूँज रहा है उसकी आवाज अभी भी मैं सुन पा रहा हूँ हमारी ताका तो उस बेड़िये के सामने कुछ भी नहीं उस हादसे के बाद से मैं सभी को कहता हूँ रात को मीठा खाके बाहर मत जाना ये गलती ये गलती आपको बहुत भारी पड़ सकती है इतनी कि आप सोच भी नहीं सकते हैं उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं